Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में मैं अपना facial करने वाली हूँ, वो भी काफ़ी ज़्यादा बजट में। तो मैं यूज़ कर रही हूँ Raaga Professional की एक्सपर्ट facial kit और बेस्ट बात यह है कि ये बाय वन गेट वन है और इसकी M R P one ninety nine rupees है। ये एक सिंगल यूज़ पैक है और ये नॉर्मल टू oily skin के लिए है। कॉम्बिनेशन वाले भी इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। पीछे सारे इंग्रेडिएंट एंड यूजेस डिटेल दिए हैं। अंदर से आपको इस तरीके के छः पैकेट्स मिलेंगे जिसमें step by step आपको facial इंस्ट्रक्शन दिया है। तो मैं फर्स्ट स्टेप यूज़ कर रही हूँ जो कि है Cleanser. इसमें लाइम एक्सट्रैक्ट है, सिनेमन एक्सट्रैक्ट है, साथ में इसमें ग्रीन टी डाला हुआ है, नीम एक्सट्रैक्ट का भी यूज़ किया गया है। कलर इसका आप देख सकते हैं हल्का सा ग्रीन है क्योंकि इसमें नीम का यूज़ किया गया है। तो फेस को हल्का सा वेट करके आपको इसको अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए मसाज करना है। उसके बाद आप रिमूव कर सकते हैं या फिर आप स्वाइप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से मसाज करूँगी। वैसे तो facial काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली रहता है, अगर आप किसी पार्लर या फिर महंगे सैलून में जाके facial कराते तो एक सेक्शन के आपको कुछ हज़ार से पंद्रह सौ रुपये खर्च करना पड़ता है, डैट टू वो भी नॉर्मल facial. तो आप इस टाइप के किट घर पे मंगा के खुद ही कर सकते हैं। एक तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि आप अपना facial खुद से कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो मेरा मसाज हो चुका है, अब मैं इसको हल्के से वाइप कर दूंगी कॉटन टिश्यू से। तो सारी गंदगी बाहर निकल चुकी है। अब फेस को वॉश कर लेते हैं और बढ़ते हैं अपने सेकेंड स्टेप की ओर जो कि है facial Scrub. तो मुझे इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़्यादा वियर्ड लगी, आप देख सकते हैं एकदम जेली लाइक कंसिस्टेंसी है और थोड़ा सा वियर्ड दिख रहा है। By the way smell was okay. तो इसके मेन इंग्रेडिएंट है Glycolic Acid, साथ में Lactic Acid का यूज़ किया गया है, प्रो विटामिन बी थ्री का यूज़ किया गया है, टी ट्री एक्सट्रैक्ट है और इसके साथ इसमें सिनेमन एक्सट्रैक्ट है। तो आपको इसको अपने पूरे फेस में तीन से चार मिनट तक मसाज करना है। क्योंकि ये एक Scrub है तो ये आपके black head and white heads को अच्छी तरीके से रिमूव कर देगा। तो आपको इसको अपने टी जोन में, अपने नोज़ एरियाज़ में और अपने लोअर चिन में इसको अच्छी तरीके से अप्लाई करना है। तो आपको जो भी facial स्टेप आते हैं, जैसे कि मैं कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़े बहुत ही आते हैं, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, तो मैं इसको अच्छी तरीके से सर्कुलर मोशन से अपने पूरे फेस एंड नेक में इसको अच्छी तरीके से मसाज कर रही हूँ। दो से तीन मिनट के बाद इस तरीके से वाइप आउट कर रही हूँ। आप डायरेक्ट फेस वॉश भी कर सकते हैं। मैं पहले इसको वाइप कर दे रही हूँ और जो रिमेनिंग बचता है उसके बाद मैं अपना फेस अच्छी तरीके से वॉश कर लेती हूँ। इससे डबल क्लेंजिंग हो जाता है। ऑलरेडी आप देख सकते हैं फेस में अच्छा ग्लो आ गया है। इसके बाद बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर जो कि है एक facial Toner. और पैकेट खोलते टाइम थोड़ा सा मिसहैपनिंग हो गया। इसको मैं अच्छी तरीके से पैट करते हुए अपने पूरे फेस एरिया में अप्लाई करूंगी। इसमें रोज़ एक्सट्रैक्ट है, ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है। तो इसके बाद मैं अपना फोर्थ स्टेप की ओर बढ़ती हूँ जो कि एक मसाज जेल है एंड इसकी जो कंसिस्टेंसी एक एलोवेरा जेल के फॉर्म में मुझे लगा। इसमें ग्रेप फ्रूट एक्सट्रैक्ट है, सिनेमन एक्सट्रैक्ट है।
एंड इसमें ग्रीन टी यूज़ किया गया है, प्रो विटामिन बी फाइव का यूज़ किया गया है विच इज़ नायसिनामाइड। तो इसको आपको अच्छी तरीके से फेस में मसाज करना है I know बहुत ज़्यादा टाइम है बट ट्रस्ट मी facial का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप होता है मसाज।
कुछ 15 से 20 मिनट के लिए।
तो आपको हर स्टेप में मसाज फॉलो करना है। जैसे मैंने क्लिनजिंग के टाइम में भी मसाज किया था, स्क्रबिंग के टाइम में भी किया था, और ये तो मसाज जेल है तो आपको अच्छी तरीके से मसाज करना है, क्योंकि आप पार्लर में भी देखते होंगे मसाज पे बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है। आपको जितने भी स्टेप पता है बेसिकली, अगर आपको नहीं पता तो एक अच्छा सा यूट्यूब वीडियो देख लीजिए, क्योंकि मैं प्रो नहीं हूँ तो मैं ये नहीं बोलती कि आप इसी को ही करिए जो मैं कर रही हूँ। आपको जो भी स्टेप पसंद है या फिर जो भी स्टेप आप रेगुलरली यूज़ करते हैं, आप वही स्टेप के हेल्प से सारे फेस में मसाज करिए जब तक कि ये जेल आपके स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। तो कुछ पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं
और मेरी स्किन ने भी इसको बहुत अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर लिया है।
तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि है स्टेप नंबर फाइव। बेसिकली एक Wipe off Masque है। इसमें इन्होंने kaolin, green tea extract, cinnamon extract, neem extract का यूज़ किया है। आपने एक चीज़ गौर किया होगा कि इसमें जितने भी स्टेप है सभी में ये तीनों चीज़ें कॉमन है, green tea, cinnamon and neem. तो इसको आपको अपने पूरे फेस में कुछ दस से पंद्रह मिनट रखना है एंड उसके बाद आपको इसको वॉश कर देना है। तो हो गया टाइम। अब मैं क्या करती हूँ, इसको अच्छी तरीके से वाइप करती हूँ, क्योंकि जो मास्क की जो कंसिस्टेंसी है बहुत ज़्यादा थिक है, तो मैं इसको पहले वाइप कर देती हूँ, जो रिमेनिंग है उसको धो देती हूँ। तो आप देख सकते हैं फेस में काफ़ी अच्छा ग्लो आ गया है। अब है लास्ट स्टेप जो कि है सनस्क्रीन। तो अगर आप इस प्रोसीजर को डे टाइम में कर रहे हैं तो इसको ज़रूर से फॉलो करिएगा। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा वाइट कास्टेड है और बहुत ज़्यादा सफ़ेद सफ़ेद है। इसको लिटरली आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है एंड मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। मैं ऐसे वीडियो के लिए नहीं बोलूँगी कि फटाफट हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा। उसके बाद आपके स्किन में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो गया, तो मुझे काफ़ी अच्छा ग्लो लग रहा था। So that's all for today's video. Video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और मैं मिलती हूँ आपके साथ ऐसी और वीडियो लिए। तब तक के लिए बाय।